दोस्तों गुड मॉर्निंग, मेरा नाम Manoj Baghel है और मैं M B English अड्डा से बात कर रहा हूं। और मेरे साथ में सौरभ है और सौरभ ने अभी अभी सात तारीख को एक फेज टू यानी कि Airforce के बाद में phase two G D plus psycho और प्लस इंग्लिश जो क्वालिफाइंग एरिया है वो क्वालिफाई किया है। और हमारी तरफ से और टीम की तरफ से बहुत बहुत बधाई सौरभ को।
Thank you sir.
एक बार एंड मिठाई भी चलेगी। तो सौरभ के लिए एक बार मैडम सौरभ, तो चलिए जान लेते हैं सौरभ से कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, है ना, regarding interview, regarding G D plus phase two, जिससे कि आप सभी लोगों को हेल्प मिलेगी, राइट। एंड uh, बात करते हैं सबसे पहले। अच्छा सौरभ, uh, आप ये सारे प्रोसेस का धन्यवाद किसे देना चाहेंगे?
सर मेरा सबसे पहले thank आपको है सर, क्योंकि सर आपकी गाइडेंस में मैंने दो बार फेज टू क्लियर किया हुआ है।
Very good,
और सर मेरा thank God भगवान को भी है और मेरे पेरेंट्स को है, क्योंकि हमें अपने भगवान, अपने पेरेंट्स और अपने गुरु को कभी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि वो यही तीन लोग हैं जो हमें लाइफ में हमेशा आगे की ओर पुश करते हैं।
right
और दुनिया का कोई भरोसा नहीं है, लेकिन ये तीन लोग ही हैं जिन पे हम पूरा बिलीव कर सकते हैं और ये डेफिनेटली हमें आगे ही बढ़ाते हैं।
ओके. तो सौरभ आपका आ, किस डेट में फेज टू था?
सर मेरा फेज टू था seventh of November.
Okay, centre कहाँ था?
Sir centre था मेरा चेन्नई।
ओके, अच्छा इस बार कुछ चेंजेस हुआ है, जैसे पहले एस आर टी होता था, उसके बाद में जीडी होता था, अभी कुछ चेंजेस हुआ है, तो क्या हुआ है?
सर इस बार इंग्लिश और ऐड की गई है, उसमें साइको से पहले इंग्लिश का एक एग्जाम लिया जा रहा है।
ओके ओके, ऑप्शनल है।
Yes sir, optional.
Okay, कितने क्वेश्चन थे उसमें?
सर उसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस थे।
ओके, और टाइमिंग कितना था?
सर उसके लिए फिफ्टीन मिनट्स का टाइम है।
अच्छा, क्वालिफाइंग एरिया क्या है उसका?
उसका qualifying area approx ten marks है शायद।
ओके, टेन मार्क्स यानी मिनिमम आपको Qualify.
Yes.
अच्छा, कोई नेगेटिव मार्किंग है क्या?
No sir.
Okay, यानी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आप जब ने जब आपने पहला क्वालिफाई किया, इंग्लिश का पार्ट क्वालिफाई किया, तब आप आगे गए एस आर टी के लिए?
नो सर, वो एग्जाम हमें जो स्लिप मिली हुई थी वो एम आर शीट, उसमें दोनों का करना था।
हाँ हाँ, अच्छा, एक साथ दोनों का ही करना था, लेकिन पहले वो चेक होगा then,
यस सर। नहीं नहीं सर, एक साथ ही चेक हो गए, क्योंकि उसी ओ एम आर सीट पे दोनों करने थे।
अच्छा एक ही साथ चेक होना है। ओके, एक ही ओएमआर सीट में यानी इंग्लिश का भी था और एस आर टी का भी था, ट्वेंटी प्लस फोर्टी फाइव इस तरह से था, sixty five तक।
Yes sir, yes sir,
ओके okay, तो अपना उसके बाद में फिर हमारा जो जीडी हुआ, तो जीडी में कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका, वो थोड़ा शेयर करें स्टूडेंट के साथ में।
yes sir G D में सर फिफ्टीन कैंडिडेट्स की होती है फिफ्टीन कैंडिडेट्स का बैच था सर, जिसमें टॉपिक था हमारा ओलंपिक, और सर उसमें जो स्टूडेंट्स थे वो ज़्यादातर तेलुगु थे एंड कुछ यूपी के भी थे।
ओके
इसीलिए सर उसमें जो तेलुगु स्टूडेंट्स थे उनकी इंग्लिश इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन सही नहीं होने की वजह से वो आउट हुए।
ओके
और कुछ बच्चे जिनका फिजिकल अपीयरेंस थोड़ा वो हिल रहे थे उसकी वजह से आउट हुए।
okay
और हमारे में ट्वेल्व फिफ्टीन में से ट्वेल्व पास हुए और थ्री आउट हुए।
three out हुए। तो टॉपिक हमारा आया था ओलंपिक, पूरा क्या था?
Olympic, yes.
सिर्फ ओलंपिक था।
Should India host Olympic और not right now?
okay Okay अच्छा, लेकिन ये टॉपिक तो मैंने आपको तैयार ही नहीं कराया था, फिर आपने कैसे क्वालिफाई किया?
सर क्योंकि सर आपने जो स्पीकिंग की जो प्रिपरेशन कराई हुई थी कि कोई भी टॉपिक आ जाए उसमें हमें कैसे बोलना है, कैसे पॉइंट्स को पिकअप करना है और कैसे उन्हें ऑफिसर के सामने प्रेजेंट करना है।
हम्म राइट, यानी कि यहां से एक बात क्लियर होती है, हम रट करके क्वालिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि रट करके अगर क्वालिफाई कर पाते तो सारे ही बच्चे क्वालिफाई कर पाते हैं। इसलिए आपको रटना नहीं है, समझना है और फाइन टेक्निक को अप्लाई करना है और इजीली बोल देना है। अच्छा, बहुत ज्यादा ऐसा बोला जाता है कि जीडी है साहब, इतना हाई तौबा है, हवा है, कुछ ऐसा लगा आपको?
नो सर, सब नॉर्मल होता है सर वहाँ पे सब।
ओके, तो फर्स्ट राउंड में आपने क्या, मतलब फर्स्ट राउंड में आपने क्या क्या चीजें बोली?
सर वो ऑफिसर बता देते हैं आपको क्या क्या बोलना है इंट्रोडक्शन में, क्योंकि कुछ ऑफिसर पूरा इंट्रोडक्शन लेते हैं, उनको पेरेंट्स के नाम नहीं चाहिए, उनको एक ऐसा इंट्रोडक्शन चाहिए जो आपके सेल्फ के बारे में हो।
ओके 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 यानी कि बहुत ज्यादा तामझाम नहीं चाहिए। जैसे हम लोग कई बार बोलते हैं if I talk about something like that, है ना, तो ऐसा कुछ भी यूज नहीं करना है। ओके, उसके बाद में जब राउंड वन में आपने इंट्रो बोल दिया तो उसमें साथ में ब्रीफ भी बोला था।
Yes sir.
Okay, फिर राउंड टू जब हुआ तो राउंड टू में किस तरह से पार्टिसिपेट किया आपने?
सर राउंड टू में उन्होंने बोला था जिसको जो भी पॉइंट रखने हैं अपने रख सकते हैं। तो उसमें जो बच्चे उठाना चाहते थे चार बच्चे एक साथ, क्योंकि वहाँ फिश मार्केट बनी हुई थी, फिर उन्होंने फिश मार्केट में मैंने मैंने दो पॉइंट बोले और दूसरों को हम उसमें सपोर्ट भी कर सकते हैं और एग्री डिसएग्री जो करना है कर सकते हैं।
Okay. okay ओके राइट, तो यानी कि फेस मतलब राउंड वन में introduction plus brief and round two में अपने जो भी पॉइंट्स हैं दो तीन चार वो रखिए और बात खत्म हो जाती है। ओके, तो जो बच्चे डिस्क्वालीफाइड हुए वो उन्होंने कौन कौन सी गलतियां की?
सर उनमें डिस्क्वालीफाई होने का कारण यही होता है कि कुछ तो बोलते नहीं है, कम बोलते हैं, या फियर होता है कुछ लोगों के जो कि चेहरे पर दिखाई देता है ऑफिसर को।
Okay.
और तीसरा ये होता है कि ज़्यादा जो बच्चे बोलते हैं, ज़्यादा पॉइंट उठाते हैं या जो दूसरों को मौका देने की कोशिश करते हैं, वो एक लीडर की तरह बिहेव करते हैं, तो वो लोग भी आउट हो जाते हैं सर।
Okay. हम्म हम्म यानी कि यहाँ पे लीडरशिप क्वालिटी नहीं शो करनी है because you are not going to give your N D S S B, N D S S B नहीं देने जा रहे हैं आप। ये सिंपल एक, एक इंग्लिश एलिजिबिलिटी टेस्ट है जिसमें आपको ये जान ये बताना है कि यस मैं इंग्लिश समझ सकता हूँ, मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ और मेरे पास सोशल कुछ आइडियाज हैं और अपने सेंटेंस को बना करके हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये बेसिक चीजें हैं जो Airforce में आ, मांगी जाती है या चेक की जाती है, राइट। तो क्लियर हो रहा है ये सारी चीजें? ओके, तो आ, हम उम्मीद करते हैं लास्ट टाइम आप शायद मेरिट में रह गए थे,
Yes sir.
मेरिट में या मेडिकल?
Medical.
अच्छा, मेडिकल। लास्ट टाइम आप मेडिकल में रह गए थे, इस बार आप मेडिकल क्वालिफाई करें और फाइनल सिलेक्शन तक पहुंचे और हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ में हैं। And thank you.
Thank you sir.
एक बार जोरदार तालियां।